अबे क्या कर रहे हो ये? यही तो नहीं करना था यार, तुम क्या कर रहे हो ये सब चीजें? मैं आपको क्लास में भी कई बार बोला था, है ना, कई बार वीडियो वगैरह में बोल चुका हूं, ऐसा नहीं करना वरना सब गड़बड़ हो जाएगी। It is very important to maintain your biological clock. बच्चों एक बात ध्यान रखना, आपको एग्जाम देने जाना है, maintain your biological clock. Spelling, spelling गलत हो जाए तो प्लीज माफ कर देना, इंग्लिश नहीं पढ़ा रहा हूं मैं आपको। It is very important to maintain your biological clock. अबे तुम्हारा एग्जाम है, बच्चे पता है क्या क्या गलतियां कर रहे हैं। कुछ बच्चों से मैंने पूछा फोन वोन करके कैसे कैसे पढ़ रहे हो, तो बोलते हो सर कोचिंग बंद, स्कूल वैसे भी बंद थी, स्कूल तो लगता है अब हमेशा के लिए बंद हो चुकी है एक तरह से, स्कूल का तो नाम ही भूलने लग गए आधे लोग तो। कोचिंग बंद, स्कूल बंद, सर मैस वैस तो वैसे ही बंद पड़े, कहीं बाहर जाना नहीं है, बाहर आना जाना बंद। ऐसे में क्या होता है, आदमी रात को सोता है लेट, क्योंकि लाइव क्लासेस जो चल रही है हमारे लेट लेट टाइम तक चल रही है। कुछ लोग तो एक एक बजे, बारह बारह बजे क्लासेस ले रहे हैं, ठीक है। तो इससे हो क्या रहा है, बच्चों की बारह बज रही है, बच्चे सोते हैं रात को। अभी बच्चे, कुछ बच्चों से पूछा, उनसे पूछा भाई कितने बजे सोते हो, बोल सर रात को एक बज जाते हैं सर, रात को एक बजे सो रहा है भैया। सुबह कितने बजे तक उठते हो सर, आठ बजे तक उठ जाते हैं। ये तो फिर भी ठीक है, कुछ तो और खतरनाक है जो चार चार बजे सो रहे हैं। क्या करते हो भैया? सर वैसे तो पढ़ाई करते हैं पर थोड़ा बहुत चला लेते हैं फोन वोन भी। सो एक बात ध्यान रखिएगा बेटा, ये आप बहुत ज्यादा ही गलत कर रहे हो अगर आप चार बजे तक पढ़ रहे हो सुबह। मैं तो कह रहा हूं नहीं चला रहे फोन, आप सिर्फ पढ़ रहे हो। आप अगर सिर्फ पढ़ भी रहे हो ना, मेरे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सीधी सी बात है। बट मैं आपको फिर भी बता रहा हूं कि ये बहुत ज्यादा ही गलत है। अगर आप चार बजे सो के मान लीजिए कि आप, अ, सुबह दस बजे भी उठ जा रहे हो तो ये बहुत ज्यादा गलत है। आप कहते हो कि सर मैं तो पूरी रात पढ़ता हूं, मेरी सिर्फ रात को ही पढ़ाई होती है, रात को कोई डिस्टर्बेंस नहीं होता, घर वाले भी सो जाते हैं, घरवाली भी सो जाती है, मतलब तुम्हारे तो नहीं होगी घरवाली, लेकिन जनरली लोगों के होती है। सो घरवाली भी सो जाती है लोगों के, है ना, सब सो जाते हैं। लेकिन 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 आपको रात को नहीं पढ़ना। अभी मैं आपको एक बहुत सिंपल सा साइंटिफिकली रीजन समझा देता हूं बेटा। एक बार बताओ एग्जाम कितने बजे होगा आपका, या तो नौ से बारह या दो से पांच। जनरली आपका रियल एग्जाम की बात कर रहा हूं, जो आप neet का एग्जाम देने जा रहे हो या फिर आप जो JEE मेंस का एग्जाम देने जा रहे हो या आप JEE advance का दोगे तो पूरा दिन ही चलेगा, ऐसे नौ से बारह, दो से पांच। इस एग्जाम के टाइम पर या JEE मेंस के एग्जाम के टाइम पे, वन सेकेंड यार क्या हो रहा है, JEE हाँ मेंस एडवांस सबकी बात कर लो, आप तो बोर्ड वोर्ड की बात कर लो। तो बेटा जनरली जो टाइम होता है या तो दस से एक, नौ से बारह, दो से पांच, ऐसे ही टाइमिंग होते हैं। अब तुम क्या कर रहे हो, अपनी बायोलॉजिकल क्लॉक के बारह बजा रहे हो, तुम चार बजे सो रहे हो, सुबह दस बजे तक उठ रहे हो और कह रहे हो कि सर कुछ कुछ तो ग्यारह ग्यारह बजे तक उठ रहे हैं, बोलते हैं सर पूरी रात पढ़ता है ना, क्या दिक्कत है, घर वाले भी कुछ नहीं कह रहे कि पूरी रात पढ़ता है बेचारा, सोने दो उसको। अरे क्या पागल हो क्या, तुम्हारा दिमाग अगर मान लीजिए तीन महीने तक, इन तीन महीने तक अगर तुम्हारा दिमाग बेटा ऐसे ही 10 बजे तक अगर सोया तो वो एग्जाम के दिन भले ही फिजिकली तो सुबह 8 बजे तुम उठ जाओगे, या मान लीजिए कि भाई एग्जाम अगर 9 बजे है तो तुमको वहां पहुंचना होगा 8 बजे, तुमको घर से निकलना होगा 7 बजे, तुमको रेडी होना स्टार्ट करना पड़ेगा 6 बजे, तुम्हारी नींद अपने आप खुल जाएगी 5 बजे। इसका मतलब तुम एग्जाम वाले दिन 5 बजे उठोगे और तुम बाकी दिन 10 बजे उठ रहे हो, 11 दिन बजे उठ रहे हो। और तुम्हें क्या लगता है कि क्या तुम्हारा दिमाग इतनी एफिशिएंसी से उस दिन काम कर पाएगा 5 बजे उठ के? नहीं कर पाएगा, मैं बता रहा हूं आपको। ये आपकी गलत फहमी है कि आपको लगता होगा कि सर एग्जाम के एक दिन पहले किसको नींद आती है, अभी तो कम से कम सो लेने दो, पूरी रात पढ़ लेने दो। ऐसा कुछ नहीं होता है बच्चों। अभी तुम पूरी रात पढ़ोगे और सुबह लेट तक उठोगे ना, तो जिस दिन तुम्हारा एग्जाम होगा उस दिन तुम्हारी एफिशिएंसी खराब हो जाएगी। मैं आपको प्रूफ के साथ बोल रहा हूँ, गेटिंग माय पॉइंट? मतलब मैं आपको ऐसे ही रैंडमली नहीं बोल रहा हूँ, बहुत अच्छी अच्छी जो, अ, ब-, दिमाग की किताबें हैं या साइकोलॉजिकल बुक्स है उसके बेसिस पे मैं बात बता रहा हूं कि आपको अपनी बायोलॉजिकल क्लॉक को मेंटेन रखना होगा। आप अगर मान लीजिए एग्जाम 9 बजे देने जा रहे हो और एग्जाम के दिन अगर आप 5 बजे उठने वाले हो, तो प्लीज अपनी लाइफ को कुछ इस तरह से मेंटेन कर दीजिए कि आपकी लाइफ आपका ऑटोमेटिकली सुबह 5 बजे आपकी नींद खुल जाए और आप जैसे एग्जाम में फॉलो करोगे अपने आप को वैसे के वैसे डेली फॉलो करो। गेटिंग माय पॉइंट? अगर बच्चों आपको बहुत अच्छे मार्क्स लाने हैं तो मैं तो आपको एक बहुत अच्छा ट्रिक बताता हूं। आप 9 से 12 या 2 से 5 के बीच में जब भी आपको टेस्ट देना हो, मैं तो कह रहा हूं मैक्सिमम टेस्ट दो, ठीक है, मैक्सिमम टेस्ट दो आप, और जब भी देना हो आप 9 से 12 और 2 से 5 के बीच में ही दो। इससे क्या होता है कि जिस दिन आप अच्छा वो कंडीशन भी वैसी ही बनानी है आपको पूरी पूरी, ऐसा भी नहीं कि आपको यार वहां जाके है ना, जैसे वहां जाके आप हो सकता है कि आपको एसी ना मिले तो घर में बैठ के एसी में एग्जाम नहीं देना, पंखे में एग्जाम दो। गर्मी का टाइम होगा तो गर्मी में एग्जाम दो बैठ के, हो सकता है पंखा भी ढंग से नहीं चल रहा हो तो स्लो पंखा करके एग्जाम दो। वहां बिस्तर पे बैठ के एग्जाम नहीं देना पड़ेगा, टेबल कुर्सी पे देना पड़ेगा, टेबल कुर्सी पे दो। और हो सकता है कि कुर्सी पे ढंग की ना हो, गद्दे वाले ना हो, बेंच लगी हो तो बेंच पे बैठ के एग्जाम दो। आई मेरी बात समझ में? और मैं तो कहता हूं कि घर में लोगों के शोर शराबे के टाइम एग्जाम दो। क्यों? क्योंकि वहां पे पिन ड्रॉप साइलेंस नहीं मिलेगा आपको एग्जामिनेशन सेंटर में। हो सकता है कि वहां पे दो एग्जामिनर खड़े होकर आपस में बातें कर रहे हो कि कल रात को क्या बनाया था या आज घर जाके क्या बनाने वाली हूँ, ठीक है, तो हो सकता है ऐसी बातें भी आपको मिल जाए, या मिसेस समथिंग चोपड़ा पोपड़ा जो भी थे उन्होंने ऐसी प्रॉब्लम कर दी थी, ठीक है, तो ये सब बातें वहां होती रहेंगी, आपको सुनती सुनाई आती रहेगी। तो आपको वैसे एनवायरनमेंट में एग्जाम देने के लिए खुद को ढालना है। हाई बच्चों, बात समझ में? तो प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अगर आपको बहुत अच्छे मार्क्स चाहिए तो अपने बायोलॉजिकल क्लॉक को चेंज कीजिए, ऐसी गलती मत कीजिए, ये गलती आपके लिए बहुत घातक साबित हो सकती है। बाकी आपको इसके ऊपर जरा भी कुछ डाउट हो, टाइम टेबल पे कुछ डिस्कस करना हो, आप हमको डीएम कीजिए, इंस्टाग्राम पे आके डायरेक्ट मैसेज कर दीजिए, इंस्टाग्राम पे आके हम आपको रिप्लाई जरूर करेंगे। ओके, इंस्टाग्राम पे @acad.learning नाम से हमारी आईडी है, आप हमसे वहाँ क्या जुड़ सकते हो। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। मिलेंगे नए वीडियो के अंदर, थैंक यू.